नमस्कार दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने एटा के राजनैतिक सफ़र के बारे में चर्चा शुरू की थी। पिछली वीडियो में हमने एटा के लोकसभा चुनावों के इतिहास के बारे में बात की थी। उसी वीडियो श्रृंखला की इस दूसरी वीडियो में आज हम बात करेंगे एटा के विधानसभा चुनावों के इतिहास के बारे में। राजनीति किसी भी देश का एक प्रमुख विषय होता है। अगर बात करें भारत के संदर्भ में तो यह विषय और भी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा राष्ट्र है, जिसमें कई प्रकार की सभ्यताएँ हैं, कई सारे धर्म हैं, जातियाँ हैं, संप्रदाय हैं, कई प्रदेश हैं, राज्य हैं। इस कारण से भारत की राजनीति को समझना एक कठिन एवं जटिल कार्य हो जाता है। तो दोस्तों, अब अगर बात करें एटा के राजनैतिक इतिहास की तो सबसे पहले बता दें आपको कि एटा ज़िले में कुल पाँच विधानसभा क्षेत्र हैं। अमनपुर, एटा, कासगंज, मारहरा, पटियाली, ये पाँच विधानसभा सीटें हैं एटा लोकसभा क्षेत्र में। अब सबसे पहले बात करते हैं एटा विधानसभा सीट के बारे में। उत्तर प्रदेश में पहला विधानसभा चुनाव हुआ सन उन्नीस सौ बावन में। एटा से विधायक बने कांग्रेस के प्रत्याशी होटीलाल दास एवं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने गोविंद बल्लभ पंत। इसके बाद आता है दूसरा विधानसभा चुनाव। इस बार थोड़ा बदलाव देखने को मिलता है एवं एटा से विधायक बनते हैं गंगा प्रसाद। गंगा प्रसाद यह चुनाव निर्दलीय जीतते हैं एवं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं डॉक्टर संपूर्णानंद। हालाँकि डॉक्टर संपूर्णानंद पूरे पाँच वर्ष मुख्यमंत्री नहीं रह पाते हैं और 1960 में चंद्रभानु गुप्ता प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं। इसके बाद आता है तीसरा विधानसभा चुनाव, जो कि सन उन्नीस सौ बासठ में होता है। इस चुनाव में भी एटा से गंगा प्रसाद ही विजय होते हैं, परंतु इस बार वह अखिल भारतीय हिंदू महासभा से चुनाव लड़े होते हैं। इसी तरह सन उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर एवं 1977 में एटा से गंगा प्रसाद विधायक बनते हैं। लेकिन रोचक बात यह थी कि हर बार गंगा प्रसाद एक अलग दल से चुनाव लड़ते हैं। सन उन्नीस सौ सड़सठ में वे स्वतंत्रता पार्टी से चुनाव लड़े, उन्नीस सौ उनहत्तर में वे कांग्रेस से चुनाव लड़े, सन 1974 में वे फिर से कांग्रेस से ही लड़े, मगर वे मोरारजी देसाई की कांग्रेस से लड़े एवं सन 1977 में वे जनता पार्टी से चुनाव लड़े एवं विजय होकर अपने आप को एक बड़े नेता के तौर पर स्थापित किया।
इसके बाद आता है सन 1980 का आठवां विधानसभा चुनाव। इस चुनाव में काफ़ी कड़ी टक्कर देखने को मिलती है, मगर अंत में विजयी होते हैं इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली कांग्रेस के प्रत्याशी कैलाश चंद्र। अब आता है उत्तर प्रदेश का नौवां विधानसभा चुनाव। इस चुनाव से पहले भी कई प्रकार की अटकलें एवं कयास लगाए जा रहे थे। मुकाबला काफ़ी कड़ा था, पूरे देश में एक अलग माहौल था। यह चुनाव अपने आप में काफ़ी ऐतिहासिक था, क्योंकि यह चुनाव कांग्रेस के लिए एक चुनौती बनकर खड़ा था। कई मायनों में सन उन्नीस का चुनाव काफ़ी बड़ा था एवं इस बार जो प्रत्याशी विजयी हुए थे, वे थे लोकदल के प्रत्याशी अतर सिंह यादव। फिर आता है सन उन्नीस सौ नवासी का दसवां विधानसभा चुनाव एवं इस बार भी एटा से विधायक होते हैं अतर सिंह यादव, मगर इस बार वे जनता दल से चुनाव मैदान में उतरे थे। इसके बाद आता है वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे का विधानसभा चुनाव एवं एटा से विधायक बनते हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी प्रीतम सिंह। ये पहली मर्तबा था कि जब कोई भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी एटा से विधायक बना हो। इसके बाद बारहवें विधानसभा चुनाव में भी एटा से प्रीतम सिंह ही विधायक बनते हैं। फिर आता है सन उन्नीस सौ छियानवे का विधानसभा चुनाव। एटा से विधायक बनते हैं समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी शिशुपाल सिंह यादव। यह पहली बार था कि कोई समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार एटा से चुनाव जीता हो। ठीक इसी तरह वर्ष 2002 में भी एटा से शिशुपाल सिंह यादव विधायक बनते हैं। फिर आता है वर्ष 2007 का पंद्रहवां विधानसभा चुनाव। इस बार भी कई तरह की अटकलें होती हैं एवं मुकाबला काफ़ी कड़ा होने की उम्मीद होती है, मगर अंत में एटा विधानसभा क्षेत्र से विधायक बनते हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी प्रजापालन। फिर आता है वर्ष 2012 का विधानसभा चुनाव। यह वो समय था जब अखिलेश यादव ने राजनीति में कदम रखे थे एवं एक लोकप्रिय युवा नेता बनकर उभरे थे। इस बार समाजवादी पार्टी की लहर आती है एवं एटा से विधायक बनते हैं आशीष कुमार यादव उर्फ आशु भैया एवं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं मुलायम सिंह यादव के सुपुत्र अखिलेश यादव। इसके बाद आता है वर्ष 2017 का विधानसभा चुनाव। यह चुनाव काफ़ी रोचक होने की उम्मीद होती है, क्योंकि इस बार समाजवादी पार्टी एवं कांग्रेस दोनों एक साथ मिलकर चुनाव मैदान में उतरे थे एवं कई और भी ऐसे कारण थे जिससे यह चुनाव काफ़ी कड़ा होने की उम्मीद थी। लेकिन इस बार उत्तर प्रदेश में मोदी लहर आती है एवं चुनाव काफ़ी एक तरफा हो जाता है। एटा से विधायक बनते हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी विपिन कुमार डेविड। विपिन कुमार डेविड एटा के पूर्व विधायक प्रजापालन के भाई हैं।
इस बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं भारतीय जनता पार्टी के योगी आदित्यनाथ एवं उप मुख्यमंत्री बनते हैं केशव प्रसाद मौर्य एवं दिनेश शर्मा। तो दोस्तों, यह था एटा विधानसभा क्षेत्र का राजनैतिक इतिहास। इतना ही रोचक है महारायरा, पटियाली, अमनपुर एवं कासगंज का राजनैतिक इतिहास, जिसके बारे में हम बात करेंगे अपनी अगली वीडियो में। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी हम नई वीडियोस अपलोड करें तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें एवं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके कोई सुझाव हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों, मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.